Audio Jungle. Audio Jungle.
I P L season चौदह का सैंतीसवां मुकाबला पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में खेला जा रहा है, जहां पर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम पूरे तरीके से अब परेशान नजर आ रही है। जी हां, मैन इन फॉर्म के एल राहुल और मयंक अग्रवाल एक ही ओवर में यहां पर अपना विकेट गंवा बैठे हैं। दरअसल पांचवें ओवर में जेसन होल्डर का भयानक तूफान देखने को मिला और उन्होंने आते ही यहां पर पहले तो के एल राहुल का विकेट चटकाया और उसके बाद उन्होंने मयंक अग्रवाल का पांचवें ओवर की पांचवीं गेंद पर विलियमसन के हाथों कैच आउट कराकर दूसरा विकेट चटका दिया। दरअसल संदीप शर्मा और भुवनेश्वर कुमार को शुरुआत में काफ़ी रन्स पड़े, जिसके बाद पांचवें ओवर में जेसन होल्डर को कप्तान विलियमसन लेकर आए। लगा कि शायद यहां पर कुछ अलग हो सकता है, लेकिन आज ज़बरदस्त तरीके से जेसन होल्डर ने उस स्पेल का ओवर फेंका और विकेटें चटका दी। के एल राहुल और मयंक अग्रवाल दोनों जो ज़बरदस्त लय में नजर आ रहे थे, उनका यहाँ पर विकेट हासिल कर लिया है। अब जो पंजाब की टीम बड़ा स्कोर खड़ा करने की सोच रही थी, उस पर काफ़ी हद तक विराम लगा दिया है। हालांकि फ़िलहाल गेल अभी क्रीज पर टिके हुए हैं। एडन मार्करम आए हैं बल्लेबाजी करने, साउथ अफ्रीका के शानदार बल्लेबाज हैं, अच्छी पारी अच्छी बल्लेबाजी वो करते हैं, तो कहीं ना कहीं अभी भी है मौका पंजाब किंग्स के पास, लेकिन बैटिंग में उतनी ज़्यादा डेप्थ है नहीं, क्योंकि इसके बाद सिर्फ निकोलस पूरन ने आना है, उसके बाद बहुत अच्छी बल्लेबाजी नहीं है। वहीं हैदराबाद की गेंदबाजी में आज धार नज़र आ रही है। शारजाह जैसे मैदान पर अगर आप शुरुआती छः ओवरों में रन्स नहीं देते हैं तो ये पिच और ज़्यादा स्लो होती जाएगी, जैसा कि हमने पिछले साल के सेकंड फेज से देखा है। आर सी बी और सी एस के के मुकाबले में भी पिच जो है वो स्लो होती नज़र आ रही थी। शुरुआत में पिच काफ़ी बेहतर रहती है जब रोलर चलता है, तो उस लिहाज से देखा जाए तो एक तरीके का बेहतरीन प्रदर्शन अभी तक किया है। हालांकि अब देखना होगा कि क्रिस गेल आज क्या धमाल मचा पाते हैं। ANP Times की रिपोर्ट।